Good morning my YouTube family. Today ninth of July 2024 2:53 हुआ है अभी। 2:30 के अराउंड हो गई थी मेरी सुबह। उसके बाद नहा धो के अपनी पढ़ाई शुरू कर दी है। जीवन का आनंद लेने के लिए सबसे ज़रूरी यह है कि आप खुश रहें, लेकिन ये मायने रखता है कि आपकी खुशी किस चीज़ में है। जब आपकी खुशी पढ़ाई करने में, खुद को आगे बढ़ाने में, अपनी फैमिली को आगे बढ़ाने में, यानी कि उसकी प्रोग्रेस में, फैमिली की प्रोग्रेस में होती है, तो उस खुशी के मायने सही में अलग होते हैं। फिर आपको फ़र्क नहीं पड़ता कि आप सुबह के दो बजे उठते हो कि सुबह के चार बजे उठते हो। आपके लिए हर एक दिन नया उजाला लेके आता है। हर एक दिन की शुरुआत एक बहुत ही एक्साइटमेंट से होती है कि आज नया क्या पढ़ने वाले हैं, आज नया क्या सीखने वाले हैं। ये कभी भी मन में नहीं आता कि नहीं काश पाँच मिनट और सो लेते हैं। मेरे साथ तो ऐसा कभी भी नहीं होता। लेकिन हाँ, स्टार्टिंग में जिसके साथ ऐसा हो रहा है तो ये कॉमन है, लेकिन धीरे धीरे जब आप खुद को ऐसा ढाल लेंगे, ऐसा बना लेंगे, तो फिर आपको दिक्कत नहीं आएगी। मैंने आज एक कमेंट पढ़ा, वो पढ़ के मुझे सही में बहुत अच्छा लगा। उनका लिखना है कि ये दो या तीन बजे सुबह सोती हैं, रात को नौ से दस बजे से ये पढ़ाई करना शुरू कर देती हैं। एक ढाई साल का बच्चा है और एक सात मंथ का, और ये अपनी पढ़ाई को उतना ही इम्पोर्टेंस देती हैं जितना कि घर के बाकी कामों को। घर बहुत बड़ा है, साफ़ सफाई भी करते हैं, जॉइंट फैमिली है, सास ससुर सब लोग हैं। किसी को अपने काम के लिए नहीं कहती हैं। इनको लगता है कि ये किसी को कोई काम के लिए बोलेंगी तो सबको लगेगा कि अभी से खुद को मिनिस्टर समझने लगी है। इन्होंने बोला है कि मैं खुद के लिए बहुत मेहनत करती हूँ और मैं ये सोचती हूँ कि मैं पढ़ाई अपने लिए कर रही हूँ, किसी के ऊपर कोई एहसान नहीं कर रही हूँ। मुझे ये बात सही में बहुत अच्छी लगी है। जब आप अपने रास्ते खुद ढूंढने लग जाते हो तो फिर आपको किसी के साथ की, किसी के सपोर्ट की ज़रूरत होती भी नहीं है, और क्या पता आपकी मेहनत देख के वो सपोर्ट आपको अपने आप मिलने लग जाता है। और इन्होंने एक और चीज़ लिखी है कि ये 2025 में यूपीएससी देंगी। हैट्स ऑफ टू यू यार, आप इतना सब कुछ मैनेज करते हुए ये सब कर रही हैं। और मेरा ये कमेंट शेयर करने का मकसद यही था कि जो लोग बहाने बनाते हैं ना कि टाइम कहाँ से निकालें, इन्होंने मुझसे एक बात और पूछी है कि क्या मैं कुछ चेंज कर सकती हूँ। एक चीज़ मैं बोलूँगी कि पाँच घंटे की नींद से कम नींद मत लेना, उसके साथ कॉम्प्रोमाइज़ मत करना, क्योंकि जब भी मैंने ऐसा करने की कोशिश की, लाइक जब मैं वर्क फ्रॉम होम करती थी और ये सब करती थी, तो मैं अपनी नींद ना बहुत कम करने की कोशिश करती थी। कभी-कभी मेरे को लगता था कि पढ़ाई में अच्छे से टाइम मैं नहीं दे पा रही हूँ, तो उससे क्या रहता है ना कि हमारा जो माइंड है ना वो उतना एक्टिव नहीं रहता। तो ये कोशिश करें कि जब भी माइंड 40-50% तक एक्टिव है आप पढ़ाई करिए, लेकिन आपको लग रहा है कि आपका माइंड इतना एक्टिव नहीं है कि आपको बार-बार एक-एक लाइन पढ़नी पड़ रही है, तो उस टाइम पे आप थोड़ा सा रेस्ट ले लें। नींद भी बहुत ज़रूरी है, नींद के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है। हाँ, पाँच घंटे नींद, छः घंटे नींद, मैक्सिमम सात घंटे अगर किसी के पास टाइम है तो, नहीं तो मैं बोलूँगी पाँच से छः घंटे की नींद सही रहती है।
और एक और चीज़ मैं आपको बोलूँगी, दिन में भी अपने आप को थोड़ा सा आराम दें, चाहे 20 से 25 मिनट का एक नैप लें, लेकिन वो ज़रूर लें।
मम्मी करेगी अलोंग विलोंग। ये देखिए इसको ध्यान से मेरे को मत देखिए।
और ये बोल के इन भाई साहब ने पूरा कैमरे का फोकस मेरे फेस पे कर दिया यहाँ पे, बट खैर छोड़िए, चलता है। हम आगे का कमेंट लेते हैं। किसने लिखा है कि मेरा बेटा दो साल का है, वो सारा दिन रोता रहता है, उसको संभालने में ही रह जाती हूँ। देखिए डियर, मैंने अपने हर वीडियो में बोला है, जो छोटा बच्चा है वो आपकी फ़र्स्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी है। या तो आपको बच्चा करने से पहले सोचना था, अभी बच्चा हो गया है तो उसका रोना मत रोइए, वो आपकी पढ़ाई से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कोई उसको अगर रखने वाला नहीं है तो ऑब्वियस सी बात है यार, आप उसको रोता हुआ छोड़ के पढ़ाई नहीं कर सकते। आप उसको खेलों में बिजी कर सकते हैं। दो साल का है, खुद से बैठ सकता है, थोड़े दिन उसके साथ इस तरीके से स्पेंड करिए कि वो थोड़ा सा कुछ कुछ टाइम खुद से खेलने में लगा रहे। लेकिन हाँ, फ़ोन की हैबिट मत उसको लगने देना कि आप पढ़ते रहो या आप घर का काम करते रहो और आपका बच्चा फ़ोन देखता रहे, वो भी एक बहुत ही गलत चीज़ है। मैं किसी चीज़ को गलत तो नहीं बोलना चाहूँगी, लेकिन वो एक सही चीज़ भी नहीं है। किसी ने पूछा था कि क्या आपके हस्बैंड वर्क फ्रॉम होम करते हैं? जी नहीं, शायद आपने जिस दिन वीडियो में देखा होगा उस दिन या तो सैटरडे होगा या तो संडे होगा, क्योंकि वीकडे वीकेंड पे सैटरडे और संडे को उनका ऑफ रहता है। किसने लिखा था कि मैम नेक्स्ट ईयर तो आप थर्टी वन की हो जाओगे, तो उसके बाद भी आपका एक और अटैम्प्ट रहेगा थर्टी टू की एज में। यार डियर, पता है जो ये एज होती है ना काउंट, ये अगस्त के महीने से होती है और मैं 2026 में ना 32 की हो जाऊंगी जनवरी में ही। तो मुझे थोड़ा सा कन्फ्यूजन था पहले, लेकिन एक जो बुक आती है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की, तो उसमें भी आगे ना बहुत सारी इंस्ट्रक्शन ऐसे दी होती हैं, उसमें प्रॉपरली मेंशन था कि जो एज होती है ना वो अगस्त के महीने से काउंट करते हैं, और मैं तो ऑलरेडी जनवरी में ही थर्टी टू की हो जाऊंगी, तो जो अगस्त के बाद होएंगे थर्टी टू के उनको ट्वेंटी सिक्स में फ़ायदा मिल सकता है। लेकिन जो मेरी तरह है जिनका जो मंथ है वो जनवरी में है या अगस्त से पहले है, वो उस टाइम पे थर्टी टू के हो जाएंगे, तो उनको ये बेनिफिट नहीं मिल पाएगा। इसके साथ ही मैं एक और कमेंट का रिप्लाई करती हूँ। किसी ने पूछा था प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कहाँ से करते हैं। दिशा पब्लिकेशन की ना एक बुक आती है, उसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी हैं और उसमें आगे वाले जो पेज है ना फ्रंट पेज, उनको रीड जरूर करना। जो ये एज क्राइटेरिया है, एस सी एस टी में कितना एज लिमिट रहता है, जनरल के लिए कितना है, और बहुत तमाम तरह के कि कहाँ से हमें कौन सा सब्जेक्ट करना चाहिए, कौन कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट है, सब कुछ कवर किया हुआ है, तो वो बुक आप रेफर कर सकते हैं। किसी ने कमेंट किया था कि दी मैं आपके व्लॉग ना तीन महीने से देख रही हूँ, लेकिन इतना डेडिकेशन के साथ मेरी स्टडी नहीं हो पाई, लेकिन अभी एग्ज़ाम को नोटिफिकेशन आ गया है तो खुद ब खुद पढ़ाई में लग गया है मन, बट आपके व्लॉग से डेडिकेशन या फिर study beyond your limits, like wake up at three o'clock, your study management and discipline, ये सब सीखा है। Thanks a lot दी।
तो thank you so much guys मैं यही बोलती हूँ कि मेरे वीडियोस का ये मोटो नहीं है कि मैं आपको भर भर के मोटिवेट कर दूँ। मोटिवेशन के लिए एक दो लाइनें आप किसी और की भी सुन लोगे तो एक दो मिनट के लिए मोटिवेट हो जाओगे, एक दो दिन के लिए मोटिवेट हो जाओगे। लेकिन ये जो चीज़ है ना डिसिप्लिन, ये अगर जिसने सीख लिया उसको कभी भी बाहरी मोटिवेशन की नीड कभी भी नहीं पड़ने वाली है अपनी लाइफ में। 150 के बाद बेटे को स्कूल से लाके दो बजे से स्टार्ट हो जाता है कि मेरा जो टाइम है पाँच बजे तक अराउंड लगभग उसके साथ ही जाता है। और यहाँ पे मैं न्यूज़पेपर रीड नहीं कर रही हूँ, बच्चे को रीड करवा रही हूँ। मैंने तो न्यूज़पेपर लिया था, वो एक मंथ ही रीड किया था, मेरे को समझ में आ गया था कि टाइम नहीं है मेरे पास, इससे अच्छा है कि मैं वेबसाइट या यूट्यूब को फॉलो कर लूँ। लेकिन बेटे के स्कूल से न्यूज़पेपर आता है और बेटे को बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्ट है न्यूज़पेपर का। इसी बहाने वो फ़ोन में ऐसी चीज़ें सर्च करता है, लाइक कोई पर्सन है, स्पोर्ट्स मैन है, कोई न्यूज़ में है या फिर कोई कंट्री है न्यूज़ में है, तो वो चीज़ें देखता है कि इस कंट्री में क्या अलग है हमारी कंट्री से, तो वो सब चीज़ें। तो मेरे को लगता है कि ठीक है, इस बहाने उसको स्क्रीन टाइम भी मिल जाता है और कुछ ना कुछ अच्छी चीज़ें भी वो देख लेता है और इसी बहाने मेरे को भी कुछ ना कुछ सीखने को मिल जाता है जो क्या पता मेरे भी किसी काम आ जाए। एक कमेंट जो मेरे को एज यूजुअल हर रोज़ कभी ना कभी देखने को मिल ही जाता है कि आप घर का काम तो नहीं करते हो, मेरा काम तो बारह बजे ही ख़त्म होता है और फिर बच्चे में सारा टाइम निकल जाता है। आपके लिए ही मैंने वो सबसे पहला जो कमेंट है वो पढ़ा था। जिसको कुछ करना होता है ना, वो बहाने नहीं ढूंढते ना करने के। ना करने के आपको लाखों बहाने मिल जाएंगे, लेकिन कोई चीज़ करने के लिए एक ही बहाना काफ़ी होता है। मैंने इस बारे में बहुत सारे वीडियोस में भी शेयर किया है। अब आप लोगों की मर्जी है कि आप किसी को देख के खुद को डिमोटिवेट करते हो या किसी को देख के खुद को डिसिप्लिन में लाके खुद को मोटिवेट करते हो कि जैसे किसी और ने अपनी लाइफ चेंज की है, आप भी अपनी लाइफ चेंज कर सकते हो। बहुत सारे कमेंट आए थे जिसमें पूछा गया था कि मेरा ऑप्शनल सब्जेक्ट कौन सा है, तो सोशियोलॉजी मेरा ऑप्शनल सब्जेक्ट है। किसी ने कमेंट किया है कि बहन मैं भी तीस साल की हूँ और टीचिंग के लिए तैयारी कर रही हूँ, जब से आपकी वीडियो देखने लगी हूँ मैंने खुद में बहुत सुधार किया है। प्लीज़ आपके वीडियो से बहुत मोटिवेशन मिलता है, आप एक दो दिन में वीडियो डाल दिया करो। Thank you so much dear for your positive response. और मैं कोशिश करूँगी कि दो दिन में मेरा एक वीडियो मिल ही जाए, लेकिन जो अभी आजकल मैं टाइम निकालती थी ना व्लॉग को एडिट करने के लिए, लाइक कभी टेन मिनट कभी फाइव मिनट, वो अभी बेटे के साथ निकल जाता है। कभी उसका टेस्ट अब चल रहे होते हैं स्कूल के, कभी मैं उसके कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करवा रही हूँ लाइक ओलंपियाड, और साथ के साथ उसका राइम कंपटीशन भी होता है। तो मतलब इन सब चीज़ों में ना मेरे को थोड़ा सा टाइम उसके लिए देना पड़ता है।
पहले ये मुश्किल थी कि नोट्स कैसे बनाएं, मैंने आपको शो कर दिए। फिर आप लोगों ने पूछा कि रजिस्टर पे बनाएं कि पेजेस पे बनाएं, क्या करें।
इस बात को लेके मेरे मन में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न था। जब मैंने स्टार्ट किया था, मेरे को ये तो कन्फर्म था कि मेरे को प्लेन शीट पे बनाने हैं, मतलब लाइनिंग वाली ना नोटबुक लेनी है ना पेपर लेना है। तो मैंने सबसे पहले इस तरीके का नोटबुक लिया था, ये ऐसे प्लेन पेजेस में आता है। तो मैंने सबसे पहले इस पे मैंने अपने नोट्स बनाए थे। लेकिन फिर मेरे को लगा कि कुछ भी हम ऐड करना पड़ता है ना, तो या तो हमें पेज ब्लैंक छोड़ने पड़ते हैं, नहीं तो फिर हमें दिक्कत आती है कि हमें कोई वैल्यू एडिशन करनी है उस चीज़ के बारे में, करंट अफेयर में कोई न्यूज़ में कोई नई चीज़ पता चली है वो हमें ऐड करनी है, तो वो कैसे करेंगे। फिर मैंने सोचा कि मैं इस तरीके के ना पेपर लेती हूँ। मैंने बहुत तरह के बहुत सारे पेपर लिए इस तरीके के और मैंने उन पे बनाना स्टार्ट किया। फिर मुझे दिक्कत ये आई कि घर में बच्चा है छोटा और पेपर इधर उधर हो गया मेरा एक आधा जो मेरे नोट्स बनाए थे। फिर मेरे को लगा कि यार इस तरीके के लूज़ पेपर पे बनाना थोड़ा सा टफ हो रहा है। फिर मैंने क्या किया, इन वाले पेपर्स को मैंने बाइंड करवा लिया। इस तरीके से मैंने बाइंड करवा लिया इनको। ये मेरे खुद के पेपर्स थे जिनको मैंने इस तरीके से बाइंड करवा लिया। अभी फिर मेरे को वही दिक्कत आई कि इसमें मैं लिख दे रही थी लेकिन बीच में ब्लैंक पेज छोड़ना पड़ रहा था और ब्लैंक पेज छोड़ने की वजह से मुझे लग रहा था कहीं बल्कि ना हो जाए। फिर रिवीजन करते हुए ना थोड़ा सा एक मन में ना डर सा लगता है जब बल्कि आपके पास मटेरियल हो जाता है। फिर मैं वापस फिर लूज शीट पे आई और फिर मैंने उसको ऑर्गेनाइज करने के लिए इस तरीके के ये फोल्डर आप बोल सकते हैं ये खरीदे। उसके बाद मैंने हर एक हर एक फोल्डर को, हर एक सब्जेक्ट को अलग तरीके से इस तरीके से फोल्डर में रखा। तो मैं अभी इस तरीके का फॉर्मेट बनाती हूँ, चाहे करंट अफेयर का कोई एक आधी चीज़ नोट करनी हो या फिर कुछ भी करना हो, तो इस तरीके के फोल्डर है मेरे पास बहुत सारे और उसमें इस तरीके के जो पेपर होते हैं ब्लैंक पेपर, तो उन पर मैं नोट्स बनाती हूँ और इस तरीके से मैं वो सेव कर लेती हूँ अपने लिए। ठीक है, तो ये था। अच्छा, एक ना मैं एक चीज़ मैं ऐड करना चाहती हूँ यहाँ पे, जैसे आपके ये बहुत सारे बल्कि हो जाएंगे या फिर आप इनमें नोट आउट करोगे तो बहुत बल्कि हो जाएगा। एक टाइम पे आपको कोई टॉपिक सर्च करना रहेगा, आपको खुद नहीं पता रहेगा कौन से पेज पे है वो। तो इस तरीके का एक छोटा सा पेज आप आगे लगा लीजिएगा, जिससे आपको पता रहेगा कि आपके नोट्स में या फिर आपके इस तरीके के फॉर्मेट में आपके मटेरियल कौन कौन सा है, कौन कौन सा कंटेंट है, कौन कौन से टॉपिक पे आपने नोट्स बनाए हुए हैं, तो वो आपको ईजी रहेगा अगर आपका कंटेंट इस तरीके से लिखा रहेगा तो।